बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम साजिद है, आप देखें technical Rehmani, welcome to my channel. तो दोस्तों हाजिर हूँ एक और ब्रांड न्यू वीडियो के साथ, और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Samsung के अपकमिंग स्मार्टफोन Galaxy A41 के रिलेटेड, जिसे बहुत जल्द पाकिस्तानी मार्केट में लॉन्च किया जा रहा है। दोस्तों Samsung की तरफ से एक के बाद एक स्मार्टफोन हमें पाकिस्तानी मार्केट में देखने को मिल रहे हैं। पहले A31 आया, फिर A21s आया, A11 आया और अब A41 आने को भी बिल्कुल तैयार है। अब यहाँ पर हमें Samsung की तरफ से बहुत सारे ब्लंडर भी देखने को मिल रहे हैं। Galaxy A31 के होते हुए मार्केट में Galaxy A41 को लॉन्च कर देना मेरी समझ से बाहर है। अब मैं ये बात क्यों कर रहा हूँ दोस्तों, ये आपको वीडियो के दरमियान में पता चलेगा। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ इस मोबाइल फ़ोन की कन्फर्म स्पेसिफिकेशंस, ये कब तक और किस प्राइस टैग में आने वाला है। तो हमेशा की तरह वीडियो पसंद आए लाइक तो कीजिएगा ही, साथ में चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको हर आने वाले न्यू मोबाइल की अपडेट मिलती रहे। ज़्यादा बोर नहीं करता, वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस मोबाइल फ़ोन की कुछ स्पेक्स की बात करें तो यहाँ पर 6.1 इंचज़ का सुपर एमोलेड डिस्प्ले है। डिस्प्ले साइज़ को थोड़ा सा छोटा रखा गया दोस्तों। अमूमन हमें Samsung की तरफ से 6.4 इंचज़ या फिर 6.5 इंचज़ के ही डिस्प्ले मिलते हैं, और अगर हम बात करें फ्लैगशिप सीरीज़ की तो यहाँ पर डिस्प्ले के साइज़ को थोड़ा और बढ़ा दिया जाता है, लेकिन यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्मॉल डिस्प्ले देखने को मिलेगा 6.1 इंचज़ का सुपर एमोलेड, जहाँ पर पिक्सल रेजोल्यूशन 1080 बाई 2400 की है। अब Samsung का डिस्प्ले दोस्तों नो डाउट डिस्प्ले परफॉर्मेंस बहुत ही शानदार होने वाली है। इस प्राइस पैकेट में सुपर एमोलेड डिस्प्ले बनता ही है, और Samsung के डिस्प्ले कलर्स हमेशा से मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आए हैं और डिस्प्ले परफॉर्मेंस भी आपको काफ़ी शानदार देखने को मिलेगी। अब बात करें इस मोबाइल फ़ोन की अगर हम वेरिएंट की, तो इसके दो वेरिएंट एक्सपेक्टेड है पाकिस्तानी मार्केट में, four G B, sixty four G B, six G B, one twenty eight G B. लेकिन दोस्तों अभी कन्फर्म नहीं है क्योंकि इसको ग्लोबली तौर पर अभी तक एक ही वेरिएंट में लॉन्च किया गया है, four G B, sixty four G B. लेकिन दोस्तों इस मोबाइल फ़ोन में आपको U S F two point one की स्टोरेज मिलने वाली है, ये काफ़ी खुश आइंद बात है। इसके साथ मोबाइल के बैक पर आपको क्वाड कैमरा सेटअप नहीं बल्कि ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा 48 मेगापिक्सल के मेन सेंसर के साथ, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है और 5 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर। अब इस प्राइस पैकेट में क्वाड कैमरा सेटअप दोस्तों एक आम सी बात है, लेकिन Samsung हमें इस प्राइस पैकेट में भी ट्रिपल कैमरा सेटअप ऑफर कर रहा है, ये काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग है। अब अगर हम इससे पहले वाले मोबाइल फ़ोन यानी कि Samsung Galaxy A31 की बात करें तो वहाँ पर हमें क्वाड कैमरा सेटअप मिला था, बिल्कुल कैमरा सेटअप यही था, लेकिन वहाँ पर हमें 5 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस भी मिला था। इस मोबाइल फ़ोन में आपको प्राइस तो A31 से ज़्यादा मिल रही है, लेकिन 5 मेगापिक्सल के मैक्रो लेंस को ही गायब कर दिया गया है। बाकी के जो ट्रिपल कैमरा सेटअप है दोस्तों वो आपको same to same Galaxy A51 वाला ही देखने को मिलेगा। इवन के यहाँ पर भी आपको Samsung जो सेंसर है वो Galaxy A51 वाला ही मिलने वाला है। कैमरा परफॉर्मेंस तो काफ़ी अच्छी होने वाली है, नो डाउट Samsung का मोबाइल फ़ोन है, लेकिन दोस्तों ट्रिपल कैमरा सेटअप अपने प्राइस टैग को जस्टिफाई नहीं करता है। एटलीस्ट यहाँ पर मैक्रो लेंस होना चाहिए था। फ्रंट की बात करें तो फ्रंट पर आपको 25 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर मिलने वाला है, जो कि बहुत ही खुश आइंद है।
ये काफ़ी बड़ा चेंज है दोस्तों, क्योंकि इस इस प्राइस पैकेट में हमें अमूमन Samsung की तरफ से बहुत कम मेगापिक्सल वाले सेल्फी शूटर मिलते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको 25 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर मिलने वाला है। परफॉर्मेंस भी काफ़ी तगड़ी होने वाली है और Samsung के कैमरा रिजल्ट्स हमेशा से ही काफ़ी इंप्रेसिव होते हैं। अब बात कर लेते हैं इस मोबाइल फ़ोन की हम बैटरी सिचुएशन की। तो यहाँ पर आपको बहुत ही कम एम एच की बैटरी मिलने वाली है, जस्ट 3500 एम एच की बैटरी विद 15 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ। अब ये मेरे लिए तो बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग है दोस्तों। आप एक मोबाइल फ़ोन जो अंडर 45,000 के प्राइस टैग में लॉन्च करने वाले हैं, वहाँ पर इतनी कम बैटरी दे देना मेरी समझ से बाहर है। जस्ट 3500 एम एच की बैटरी की टाइमिंग कितनी ज़्यादा होगी, ज़्यादा से ज़्यादा भी दोस्तों आप एक दिन ही निकाल पाएंगे, और शायद मैं ये टाइमिंग भी आपको थोड़ी ज़्यादा बता रहा हूँ। इसके साथ आपको यहाँ पर 15 वॉट की फास्ट चार्जिंग भी मिलने वाली है। Samsung की तरफ से अंडर 50,000 के प्राइस टैग में अब तक हमें 15 वोट की फास्ट चार्जिंग मिल रही है। ये बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग है। एटलीस्ट अब Samsung को भी 18 वोट की फास्ट चार्जिंग की तरफ मूव करना चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा अच्छे से वर्क नहीं करती है, 15 वोट की फास्ट चार्जिंग भी काफ़ी अच्छे से वर्क करती है, लेकिन फिर भी दोस्तों 18 वोट की फास्ट चार्जिंग की तरफ Samsung को मूव करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, मोबाइल फ़ोन में परफॉर्मेंस को आप उस मोबाइल फ़ोन की रैम और उस मोबाइल फ़ोन के प्रोसेसर से जज कर सकते हैं। प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पर आपको बहुत ही पुराना और घटिया चिपसेट यानी कि मीडियाटेक का हीलियो पी सिक्सटी फाइव का चिपसेट मिलने वाला है, जो कि इससे पहले हमें गैलेक्सी A31 में भी मिला है। एक स्मार्टफोन जो आप अंडर 45,000 के प्राइस टैग में लॉन्च कर रहे हैं, वहाँ पर भी पी सिक्सटी फाइव, और एक स्मार्टफोन जो आप साढ़े तैंतीस हज़ार की प्राइस टैग में लॉन्च कर रहे हैं, वहाँ पर भी पी सिक्सटी फाइव। यार कुछ तो चेंज कर लो। इवन के दोस्तों पी सिक्सटी फाइव भी यहाँ पर ट्वेल्व नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पर बेस्ड है, कोई इतना ज़्यादा एफिशिएंट नहीं है। अब ये बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग है। प्रोसेसर के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ हरगिज़ नहीं करना चाहिए था Samsung को। एटलीस्ट यार आप एक्सिनोस का एक पावरफुल को चिपसेट देते, आप खुद से बना रहे हैं एक्सिनोस के चिपसेट, एक्सिनोस दे देते तो काफ़ी ज़्यादा बेटर हो सकता था। लेकिन यहाँ पर भी मीडियाटेक का हीलियो पी सिक्सटी फाइव का प्रोसेसर दिया गया है। अब अगर हम इस प्रोसेसर को कंपेयर करें स्नैपड्रैगन के किसी प्रोसेसर के साथ, तो आपको यहाँ पर स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्सटी फाइव की परफॉर्मेंस जो है वो बआसानी मिल जाएगी। लेकिन फिर भी दोस्तों अंडर 45,000 के प्राइस टैग में ये चिपसेट हरगिज़ अपने प्राइस टैग को जस्टिफाई नहीं करता है। तो दोस्तों इसके अलावा कोई और ऐसी स्पेक्स नहीं है जो मेरा ख्याल आप लोगों के साथ डिस्कस की जाए। अब अगर अब बात करें मेरी ओपिनियन की, तो शायद Samsung जो है वो 2 से 3 साल पीछे चला गया है, क्योंकि जो स्पेक्स हमें 2 से 3 साल पीछे दूसरे ब्रांड्स की तरफ से देखने को मिल रही थी, Samsung अब हमें वो स्पेक्स प्रोवाइड कर रहा है जो कि बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग है। अब Samsung को भी दूसरे ब्रांड्स की तरफ देखना चाहिए। मैं मानता हूँ Samsung का एक ब्रांड है, इसकी जो डिवाइसेस हैं एक लॉन्ग टर्म के लिए बासानी चल जाती हैं, कोई प्रॉब्लम हमें देखने में नहीं आती है। लेकिन फिर भी दोस्तों इतनी कम स्पेक्स के साथ किसी भी डिवाइस को एक ओवर प्राइस लॉन्च कर देना मेरी समझ से बाहर है। एक और बात दोस्तों, गैलेक्सी A31 के होते हुए इस मोबाइल फ़ोन का मार्केट में आना बिल्कुल भी नहीं बनता, क्योंकि आपको यहाँ पर जो स्पेक्स मिलने वाली है गैलेक्सी A31 वाले ही मिलने वाली है। चिपसेट आपको यहाँ पर गैलेक्सी A31 का मिल रहा है, कैमरा सेटअप आपको यहाँ पर A31 का मिल रहा है, इवन के वहाँ पर आपको क्वाड कैमरा सेटअप मिल रहा है और यहाँ पर आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलेगा। फ्रंट की बात करें तो फ्रंट पर यहाँ पर थोड़ा सा चेंज है। मेरा ख्याल है वहाँ पर हमें 20 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर मिला था, जबकि यहाँ पर 25 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर है। हाँ, ये आप चेंज कह सकते हैं। लेकिन दोस्तों बैटरी सिचुएशन की बात करें तो गैलेक्सी A31 में आपको शायद 5000 mAh की बैटरी मिली थी विद 15 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग के साथ, जबकि इस मोबाइल फ़ोन में आपको जस्ट 3500 mAh की बैटरी मिल रही है और सेम वही 15 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग के साथ। तो जनाब वीडियो को यहीं पर क्लोज करते हैं और अगर हम बात करें इस मोबाइल फ़ोन की एक्सपेक्टेड प्राइस की तो 45,000 हमें Samsung की तरफ से प्राइस देखने को मिल रही है। लेकिन दोस्तों अगर इस मोबाइल फ़ोन को इसी प्राइस पर लॉन्च किया जाता है तो बहुत ज़्यादा ओवर प्राइस होने वाला है। गैलेक्सी A31 के होते हुए इस मोबाइल फ़ोन को अगर 45,000 के प्राइस टैग में लॉन्च कर दिया जाता है तो मेरा नहीं ख्याल Samsung मार्केट में कोई इतना ज़्यादा अच्छे से खेल पाएगा। अगर मैं अपनी राय की बात करूँ तो मेरा ख्याल है ये मोबाइल फ़ोन अंडर 35,000 के प्राइस टैग में अगर पाकिस्तानी मार्केट में आता है तो शायद कोई थोड़ी बहुत अपनी मार्केट बना ले, क्योंकि मेरा जहाँ तक ख्याल जाता है दोस्तों जैसे ही इसको पाकिस्तानी मार्केट में लॉन्च किया जाएगा गैलेक्सी A31 की प्राइस को नीचे गिरा दिया जाएगा इसकी प्लेस बनाने के लिए। लेकिन फिर भी दोस्तों ये अपने प्राइस टैग को हरगिज़ जस्टिफाई नहीं करता है। आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, और आपके नज़दीक ये मोबाइल फ़ोन किस प्राइस टैग में आना चाहिए और क्या आपके नज़दीक भी ये वाकई ही ओवर प्राइस होने वाला है, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।